हेलो दोस्तों, मैं पूजा आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स gulab jamun ki recipe. ये मिठाई आप 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर घर में मिठाई नहीं है और मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप इसे 10 मिनट में बनाकर खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बन जाता है। gulab jamun तो सभी को बहुत पसंद होता है फ्रेंड्स। तो चलिए हम देर ना करते हुए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ दो कप चीनी लिया है फ्रेंड्स और ये चीनी 250 ग्राम है। तो इसी कप से हम पाँच से छः कप पानी डाल देंगे फ्रेंड्स, जिस कप से हमने चीनी लिया था। ये चाशनी पाँच से सात मिनट में बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। तो एक तार वाली चाशनी हमें नहीं बनानी है, बस ये चाशनी को थोड़ा सा हम चिपचिपा होने तक इसे हम पकाएंगे। तो चुटकी भर इसमें हम डाल देंगे इलायची पाउडर, एक ड्रॉप जितना हम इसमें फूड कलर डाल देंगे फ्रेंड्स। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिएगा, वरना मत डालिएगा। बस इसे हम मिला लेंगे और इसे हम पका लेंगे चाशनी को। तो देखिए सात मिनट हो चुका है फ्रेंड्स और चाशनी भी हमारी चिपचिपी हो गई है। आप देख रहे होंगे तो तार नहीं बन रही है, तो बस चिपचिपी वाली ही हमें चाशनी को तैयार करना है। अब इस गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और इसे हम ढक देते हैं। अब हम चलते हैं gulab jamun के लिए बॉल्स तैयार करने। तो बॉल्स तैयार करने के लिए मैंने यहाँ रेडीमेड gulab jamun का पाउडर लिया है फ्रेंड्स। ये मार्केट में ईज़िली मिल जाता है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। तो हमें इसका एक डो लगाना है फ्रेंड्स। तो डो लगाने के लिए मैंने यहाँ नॉर्मल दूध लिया है फ्रेंड्स और ये गर्म दूध नहीं है। तो मैंने यहाँ एक कटोरे दूध लिया है। तो पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि पैकेट में होने के कारण इसमें थोड़ी गांठ पड़ जाती है, तो इसे हम मिक्स कर लेंगे। और बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा दूध इसमें डालकर हम एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो इसे मसल मसल के आप बिल्कुल मत सानिएगा, नहीं तो आपके gulab jamun हार्ड बन जाएंगे, उसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो आप बिल्कुल हल्के हाथों से आप थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसे एक सॉफ्ट सा डो लगा लें। आप देखेंगे कि इसे हल्के हल्के हाथों से करते रहेंगे जब ये इकट्ठा होने लगेगा। देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से इसे आप मिक्स करें फ्रेंड्स। तो आप इसे अगर हल्के हल्के हाथों से इसे डो बनाएंगे फ्रेंड्स तो आपकी gulab jamun बहुत ही फ्लफी बनेंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए डो हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। तो 10 मिनट हो जाने के बाद इसे हम थोड़ा सा हाथों से चिकना कर लेंगे और बिल्कुल छोटी छोटी लोई तोड़ लेंगे फ्रेंड्स। देखिए मैं आपको एक गोल करके दिखा रही हूँ, तो बिल्कुल इस तरीके का हम गोल कर लेंगे। जिस साइज़ का आपको gulab jamun चाहिए आप उसी साइज़ का, उससे थोड़ा छोटा आप गोल कर लें, क्योंकि जब इसे हम चाशनी में डुबोएंगे तो ये बहुत ही साइज़ में डबल हो जाता है। तो साइज़ को आप थोड़ा, लोई को आप थोड़ा छोटा छोटा रखिए फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हम लोई तोड़ लेंगे ताकि गोल करने में हमें आसानी हो।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें बिल्कुल चिकना आप गोल करें, इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो देखिए मैंने सारे तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं फ्राई करने फ्रेंड्स। तो तेल को आप मीडियम फ्लेम पे आप इसे गर्म कर लें, हाई फ्लेम पे गर्म ना करें, नहीं तो ऊपर से gulab jamun ज़्यादा लाल हो जाएगा और नीचे से कच्चे रह जाएंगे फ्रेंड्स। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो इसे मीडियम फ्लेम पे आप इसे डार्क गोल्डन होने तक आप इसे फ्राई कर लें, या फिर आपको जितना gulab jamun का कलर रखना है आप उसी हिसाब से लाल कर लें इसे। तो मैं इसे बिल्कुल डार्क कलर दूंगी फ्रेंड्स, जैसे आप gulab jamun होता है बिल्कुल उसी तरीके से मैं इसे कलर दूंगी। तो मैं इसे बिल्कुल डार्क कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, डार्क कलर इसका हो चुका है gulab jamun का और ये अच्छे से फ्राई भी हो गया है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इसे भी डार्क कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसे हम चाशनी में डाल लेते हैं। ठीक उसी तरीके से हम दूसरा बैच भी gulab jamun का फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स, और इसे भी हम डार्क गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल मीडियम रखें। तो देखिए फ्रेंड्स, सेकंड बैच भी हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम चाशनी में चलते हैं डालने। तो पहला मैंने बैच चाशनी में डाल दिया था फ्रेंड्स और ये अच्छे से फूल गया है। अब दूसरा भी हमने इसमें डाल दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो पहले डाला था उसका साइज़ मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। बस दस मिनट ही हुए हैं फ्रेंड्स डाले हुए और ये देखिए साइज़ में बिल्कुल डबल हो चुका है। अब इसे हम बस एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं। देखिए कितना साइज़ इसका डबल हो चुका है। तो बस एक घंटे के लिए इसे रख देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक घंटा हो चुका है और ये हमारा gulab jamun बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितने साइज़ में डबल हो चुके हैं फ्रेंड्स और इसकी चाशनी भी बिल्कुल आधी हो गई है। तो चलते हैं अब इसे हम सर्व कर लेने। और ये लीजिए हमारा gulab jamun बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी है। बिल्कुल दस मिनट में ये बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स, बिल्कुल मार्केट जैसा, बल्कि मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो मिठाई खाना बहुत ही ईजी हो जाएगा जब आप इसे इस तरीके से मिठाई बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो कोई भी गेस्ट आ रहा हो या मेहमान आ रहा हो, आप इसे फटाफट बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो थोड़ा हम इस पर पिस्ता डाल के गार्निश कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना लजीज ये gulab jamun लग रहा है फ्रेंड्स, बिल्कुल मार्केट जैसा, बल्कि मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट बनता है। आप इसे 10 मिनट में बना सकते हैं। तो अगर घर पे कोई गेस्ट आ रहा हो तो आप इसे आसानी से बना लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक कट करके दिखा रही हूँ कि ये हमारा gulab jamun कितना सॉफ्ट बना है। देखिए, तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.